हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे DRDO के टेक्नीशियन ए, जिसमें कि FITTER, TURNER, MACHINIST यानी कि इन सभी ट्रेडों से जो प्रीवियस ईयर जो एग्जाम हुआ था उनमें कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हुए थे उन सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो ये प्रैक्टिस सेट 52 रहने वाला है और इसके पहले मैंने 51 सेट दे रखा है। अगर आप लोगों ने इन सभी सेट्स को यानी प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, मैंने Khazana video के नाम से एग्ज़ाम ओरिएंटेड वीडियो बना रखा है जो कि सभी ट्रेडों के लिए है और यहाँ से आपके एग्ज़ाम में पाँच से छः नंबर तो पूछे ही जाते हैं, यानी कि उन उन टॉपिक्स को लिया गया है इन खजाने वाले वीडियो में जिनसे आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वाले वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर देख लें। सारे वीडियो आपको यानी कि जो खजाना वाला जो वीडियो है वो सभी वीडियो आपको इसी वीडियो के जो लिंक है यानी कि डिस्क्रिप्शन है उसमें इन सभी का लिंक मैं वहाँ पे डाल दूँगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे तो ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके डायरेक्टली पूछे ही जाएंगे आपके एग्जाम में, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इस वाले वीडियो को तो आप ज़रूर से ज़रूर देख लें। और फ्रेंड्स, मैंने जीके और जीएस का भी क्लास ले रखा है। अगर आप लोगों को इस अगर आप लोगों ने इन सभी वीडियो को भी नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा। और अगर आपको फ्री pdf चाहिए, फ्री pdf, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सभी जितने भी सारे प्रैक्टिस सेट है उन सभी का pdf आपको वहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, फोर्ज के ड्राई ट्यूबर्स को गर्मी से बचाने के लिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि फायर क्ले से ढका जाता है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आईओएफ FITTER 2013 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे फोर्ज के ड्राई ट्यूबर्स को गर्मी से बचाने के लिए फायर क्ले से ढका जाता है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर ये आईओएफ FITTER में पूछा गया हुआ है, यानी कि इस एग्जाम में पूछा गया हुआ प्रश्न है, तो ये DRDO में पूछा जा सकता है, इसरो के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, डीएमआरसी में भी पूछा जा सकता है, सेल में भी पूछा जा सकता है, भेल में भी पूछा जा सकता है। यानी कि जितने भी सारे आपके ट्रेड से रिलेटेड एग्जाम्स होते हैं उन सभी में क्वेश्चंस रिपीटेड होता है। यानी कि जितने भी सारे प्रीवियस ईयर जो पेपर हैं वो सभी रिपीटेड होता है, यानी रिपीट होता है। इसलिए आप ये ना देखें कि ये इस एग्जाम में पूछा गया हुआ है तो आपके DRDO या फिर इसरो या फिर सेल भेल इन सब एग्जाम्स में नहीं पूछा जाएगा, इसको इसको आप बिल्कुल ना सोचें, ये पूछा ही जाता है। इसलिए जितने भी सारे प्रीवियस ईयर है उस सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से बना लें, ताकि कोई भी अगर आप एग्जाम दे रहे हैं अपने ट्रेड से रिलेटेड, उसमें जब भी कोई क्वेश्चन यानी कि इनमें से कोई भी क्वेश्चन रिपीटेड हो तो आप इजीली आसानी से बना सके उसे। तो आइए अब अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, फोर्ज एनविल को निहाई भी कहते हैं, इसे निम्न से बनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कास्ट स्टील से बनाया जाता है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आरआरबी गोरखपुर एएलपी 2003 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे निहाई मुख्यतः कास्ट स्टील का ही बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, एनविल एक फोर्जिंग टूल है, इस पर गर्म धातु की फोर्जिंग की जाती है, इसकी सतह हार्ड होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि वर्किंग फेस, यानी कि इसकी वर्किंग फेस सतह जो है वो हार्ड होती है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो ये आईओएफ FITTER 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे एनविल का ऊपरी समतल सतह हार्ड होता है, जिसे हम वर्किंग फेस कहते हैं। इस पर जॉब को रखकर हथौड़े से चोट लगाई जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, एनविल का स्टैंड बनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कास्ट आयरन की बनाई जाती है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया वो प्रश्न है। तो ये भेल हैदराबाद FITTER 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसी से रिलेटेड उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे एनविल का स्टैंड कास्ट आयरन का बना बना होता है।
कास्ट आयरन में कार्बन की उपस्थिति दो प्रकार से पाई जाती है। पहला है कार्बन मुक्त ग्रेफाइट, दूसरा है कंबाइंड कार्बन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, हैमर प्रयोग करते समय नज़र पर रखनी चाहिए, यानी किस पर रखनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जॉब पर रखनी चाहिए। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आरआरबी इलाहाबाद एएलपी 2007 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हैमर का प्रयोग करते समय जॉब पर नज़र रखनी चाहिए, तभी आप जॉब पर सही सही कार्य कर सकते हैं, जबकि चीजल हेड पर नज़र रखने से जॉब पर कहीं और कटिंग हो जाएगी, जिससे जॉब खराब हो जाएगा। हैमर प्रायः हाई कार्बन स्टील से बनाए जाते हैं। फ्रेंड्स, जो खजाना वाला जो वीडियो है उसमें टूल्स और वो कौन से मटेरियल का बना हुआ होता है उन सभी को भी डिस्कस कर लिया गया है, यानी कि किया गया है, उस पर भी वीडियो है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो जाकर देख सकते हैं, खजाना वाला जो वीडियो है इसमें आपको मिल जाएगा। अब आइए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बेंच वाइज का साइज लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जॉब प्लेटों की चौड़ाई से लिया जाता है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो ये आरआरबी सिकंदराबाद एएलपी 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। फ्रेंड्स, यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो जाएगा जो एएलपी का अब जो एग्ज़ाम होगा एएलपी का, उसका भी आपको प्रिपरेशन यहीं से हो जाएगा। यानी कि जो प्रीवियस ईयर जितने भी सारे अगर आप क्वेश्चंस लगा लेते हैं तो जब भी आप अगर एएलपी का एग्ज़ाम देंगे तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से डायरेक्टली पूछा जाएगा, तो आप इसलिए लगा सकते हैं। तो आइए अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे बेंच वाइस का साइज, मूवेबल जॉ तथा फिक्स जॉ में स्क्रू द्वारा लगी जॉ प्लेट जो टूल स्टील की बनी होती है, इसी से बेंच वाइस की साइज ली जाती है। आई होप फ्रेंड्स आपको समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा कारण दुर्घटना का कारण नहीं है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सुरक्षा का आदर। ये दुर्घटना का कारण नहीं है। बाकी सब दुर्घटना का कारण है, जैसे कि खतरे के प्रति असावधानी, लापरवाही, उपकरणों का गलत उपयोग, ये सभी है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आरआरबी चंडीगढ़ एएलपी 2003 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। फ्रेंड्स, यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो रहा है कि जो प्रीवियस ईयर जो एग्जाम्स जो होते हैं उनमें कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ज़्यादा हार्ड भी नहीं पूछे जाते हैं। आप ये देखकर पता भी लगा सकते हैं, आपको समझ में भी आ रहा होगा कि कैसे कैसे कौन कौन से टॉपिक से और कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे वर्कशॉप में दुर्घटना का कारण खतरे के प्रति असावधानी, लापरवाही तथा उपकरणों का गलत उपयोग हो सकता है, लेकिन जब सुरक्षा का आदर करते हैं तो दुर्घटना का कारण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, तेलीय पदार्थों की आग बुझाने हेतु कौन सा अग्निशामक प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि फोम का प्रयोग होता है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आई ओ एफ FITTER 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसी से रिलेटेड उसको भी देख लेते हैं। जैसे तेलीय पदार्थों की आग बुझाने हेतु फोम अग्निशामक प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, विद्युत आग बुझाने के लिए कौन अग्निशामक प्रयोग करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सीटीसी, यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करेंगे। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आरआरबी मुंबई एएलपी 2005 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड। जैसे विद्युत आग बुझाने के लिए सीटीसी यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, फोम टाइप अग्निशामक में कौन से रसायन प्रयोग होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि N A two C O three plus A L S O S O four, इसका प्रयोग करते हैं। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये सेल बोकारो स्टील प्लांट 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है।
अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड। जैसे फोम टाइप अग्निशामक में N A two C O three plus A L S O four रसायन प्रयोग होते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, श्रेणी बी की आग कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि तेल, पेट्रोल आदि में लगी आग जो है वो श्रेणी बी में आती है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आई ओ एफ FITTER 2015 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। फ्रेंड्स, जितने भी क्लासेस क्लासिफिकेशन ऑफ जो फायर है, यानी कि आग के जो प्रकार हैं, इन क्लासिफिकेशन जो है, उन सभी को मैंने जो खजाना वाला जो वीडियो है, यानी कि वीडियो नंबर सेवन आप देख लीजिएगा, उसमें सारे डाउट्स आपको क्लियर हो जाएंगे। यानी कि कौन से क्लास का जो आग है, ए बी सी डी सभी को डिस्कस किया गया है अच्छे से। तो इस वाले वीडियो को आप देख लीजिए, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे श्रेणी ए की लकड़ी, पेपर, कपड़े आदि में लगी आग होती है। अगला है श्रेणी बी की तेल, पेट्रोल आदि में लगी आग होती है। श्रेणी सी की जो होती है वो जैसे गैस आदि से लगी आग होती है। श्रेणी डी हो गया जैसे कि इनविलिंग मटेरियल से जो आग लगती है, यानी कि आप बेसिकली ये समझ सकते हैं जो श्रेणी डी का आग होता है वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक से जो आग लगती है वो श्रेणी डी में कहलाती है, श्रेणी डी की आग कहलाती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है question number twelve, soda acid extinguisher का प्रयोग किस प्रकार आग बुझाने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि क्लास ए। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम है और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये R R B Ajmer A L P दो हज़ार चौदह में पूछा गया प्रश्न है। फ्रेंड्स, जो classes of classes classification of जो फायर है वहाँ से क्वेश्चंस आप देख सकते हैं, हर एक एग्जाम में पूछा ही जा रहा है, यानी बहुत सारे एग्जाम्स में वहाँ से क्वेश्चंस पूछा ही जाता है। इसलिए जो खजाना वाला जो वीडियो है वो सेवन नंबर यानी सेवन नंबर का जो सेट है उसको तो आप ज़रूर देख लें, उसी में दिया गया है वो क्लासिफिकेशन ऑफ फायर के बारे में। तो उस वाले वीडियो को आप देखकर सारे आपके डाउट्स क्लियर हो ही जाएंगे, यानी कि आप देख भी सकते हैं कि हर एक क्वेश्चन में पूछा ही जा रहा है क्लासेस ऑफ फायर के बारे में। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इस वाले वीडियो को आप अच्छे से देख लें, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। इसी वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में है वहाँ पे मैं इस वाले वीडियो का जो लिंक है वो डाल दूँगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, जैसे सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर के बारे में। तो इसका प्रयोग कार्बोनेसियस फायर को बुझाने के लिए किया जाता है। इसमें वर्ग ए आग आती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वर्कशॉप में आग लगने पर क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बिजली का मेन तुरंत बंद बंद करें। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो सेल बोकारो स्टील प्लांट 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसी से रिलेटेड उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे वर्कशॉप में आग लगने पर बिजली का मेन खींच तुरंत बंद कर देना चाहिए। उसके बाद बाहर निकलकर फायर ब्रिगेड को तुरंत सूचित करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आग को निम्न में से कितने वर्ग में रखा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि चार वर्गों में रखा जाता है। आप खजाने वाले जो वीडियो है वीडियो नंबर सेवन देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो ये आई ओ एफ FITTER 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आग की चार श्रेणियाँ हैं, श्रेणी ए, श्रेणी बी, श्रेणी सी तथा श्रेणी डी। ए श्रेणी की आग कार्बोनेसियस, बी श्रेणी की आग तैलीय, सी श्रेणी में गैसीय तथा डी श्रेणी में विद्युतीय आग आती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वर्ग बी में किससे लगी आग होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि तरल पदार्थ। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आरआरबी रांची एएलपी 2003 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे वर्ग बी में तेलीय पदार्थ आते हैं जो निम्न हैं, जैसे गैसोलीन, मिट्टी का तेल, पेंट थिनर और प्रोपेन आदि। अगला है वर्ग बी आग बुझाने के लिए आग से ऑक्सीजन को दूर करके ज्वलनशील लिक्विड को बुझाएं। इस प्रकार खतरनाक भागों को इग्निशन पॉइंट पर पहुंचाने से रोका जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, वर्ग डी में किससे लगी आग होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि विद्युत, यानी कि विद्युत से लगी आग होती है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये M E S fitter tradesman 2015 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब, अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे वर्ग डी में विद्युत से लगी आग होती है, जैसे अप्लायंसेस, स्विचेस, इलेक्ट्रिकल बक्से या पावर टूल्स इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं। इस आग को बुझाने के लिए सीटीसी यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, रक्तदाब का पता लगाने से संबंधित संवेदी ग्राही यानी कि रिसेप्टर क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि मैकेनो रिसेप्टर। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया वो प्रश्न है। तो ये भेल हैदराबाद FITTER 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे रक्तदाब का पता लगाने से संबंधित संवेदी ग्राही यानी कि रिसेप्टर मैकेनोमीटर है। मैकेनोमीटर का उपयोग त्वचा और अन्य अंगों में स्पर्श की उत्तेजना का पता लगाने के लिए भी होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, कम तापमान को मापने के यंत्र को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि क्रायोमीटर कहा जाता है। अब देख लेते हैं कि ये कौन से एग्जाम में और कब पूछा गया प्रश्न है। तो ये आई ओ एफ FITTER 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे क्रायोमीटर, इसका प्रयोग कम तापमान मापने के लिए किया जाता है। अगला है डायगोमीटर। तो डायगोमीटर का प्रयोग देख लेते हैं। तो इसका प्रयोग इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी यानी कि विद्युत चालन मापने के लिए किया जाता है। अगला है क्रोमेटोप्टोमीटर। इसका प्रयोग कलर परसेप्शन मापने के लिए किया जाता है। अगला है साइमोमीटर। इसका प्रयोग वेव मोशन यानी कि तरंग गति मापने के लिए किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, बैरोमीटर में पारे के तल की अचानक गिरावट सूचक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि तूफान का। और ये जो प्रश्न है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि ये तीन बार एग्जाम्स में यानी तीन एग्जाम्स में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से एग्जाम में और कब कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो ये DRDO TURNER 2016 में पूछा गया प्रश्न है और DRDO_Fitter 2016 में पूछा गया प्रश्न है। सेल दुर्गापुर स्टील प्लांट 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। वायु दाब मापने का यंत्र बैरोमीटर कहलाता है। बैरोमीटर में पारे के तल की अचानक गिरावट तूफान का सूचक है। अगला आगे है, ध्यातव्य है कि वायु दाब मापने की इकाई मिलीबार कहलाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, कौन सा यंत्र रक्त दाब मापन में प्रयुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि स्पिग्मोमैनोमीटर। और ये जो प्रश्न है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये भी दो बार एग्जाम्स में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से एग्जाम में और कब कब पूछा गया हुआ प्रश्न है। तो ये DRDO TURNER 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है और DRDO_Fitter 2016 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे रक्त दाब मापन के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हाइग्रोमीटर से सापेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है। धमनियों में रुधिर का प्रवेश निलय के संकुचन, सॉरी अंकुचन, निलय के अंकुचन के कारण होता है। इस प्रकार रुधिर का जो दबाव धमनियों पर पड़ता है उसे रक्तदाब कहते हैं। तो I hope friends यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके और आप अपडेट रह सकें। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं।
और फ्रेंड्स, मैं एक बार और बता देना चाहता हूँ कि ये जो खजाना वाला जो वीडियो है, Khazana video के नाम से, ये सभी ट्रेडों के लिए है, यानी कि FITTER, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, MACHINIST सभी ट्रेडों के लिए है। इसीलिए इस वाले वीडियो को मिस ना करें। यहाँ से पाँच से छः नंबर आपके पक्के आएंगे ही आएंगे और इसका लेंथ ज़्यादा नहीं होगा, ये दो से तीन मिनट के आसपास का ये वीडियो होगा। इसे आप ज़रूर देख लें, क्योंकि ये जो वीडियो है इनमें उन उन टॉपिक्स को लिया गया है जहाँ से एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, हर एक साल पूछे ही जाते हैं। इसलिए इस, इस वाले वीडियो को आप मिस ना करें। Thanks for watching.